दोस्तों अगर जो आप translation का वर्क करके अर्निंग करना चाहते हैं तो बिल्कुल सही वीडियो में आए हैं। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप textmaster साइट पे translation का वर्क करके अर्निंग कर सकते हैं। तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। दोस्तों क्या होता है कि बहुत सारे लोग स्किप कर देते हैं और यहाँ पे पूरा फंक्शन नहीं समझ पाते, तो उनको काम नहीं मिलता, उनको अर्निंग नहीं होती है। तो मैं आपको पूरा तरीका बताने वाला हूँ, पूरा समझाने वाला हूँ, कितना आपको प्राइस मिलेगा, कितना अर्निंग होगी, कैसे साइन अप करना है, तो ये सभी चीज़ क्लियर करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। अदरवाइज बहुत सारे लोग अकाउंट यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं और अकाउंट क्रिएट करते हैं तो वहाँ पे फंस जाते हैं कि यहाँ पे कैसे अकाउंट क्रिएट करना, तो वो भी चीज़ मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ। अब यहाँ पे आपको किस तरह के काम से मिल जाएंगे translation का वर्क। अब translation का वर्क होता क्या है ये सबसे समझना जरूरी है। जैसे यहाँ पे लिखा है professional quality at a fixable price. यहाँ पे लिखा है कि प्रोफेशनल यानी कि अच्छे क्वालिटी को आपको यहाँ पे फिक्स एक अच्छे से प्राइस में आपको यहाँ पे translation का वर्क करके देना। तो यही चीज आपको इंग्लिश में लिखा है, इसको हिंदी में कन्वर्ट करेंगे आपको पैसे मिल जाएंगे। कितने मिलेंगे वो मैं आपको बताऊंगा। आप इसको यहाँ पे पंजाबी में कन्वर्ट करेंगे आपको पैसे मिल जाएंगे। आपको कोई फॉरेन लैंग्वेज आता है उसमें कन्वर्ट करेंगे आपको पैसे मिल जाएंगे। तो जस्ट आपको translation का वर्क करना है। translation का वर्क मतलब होता है दोस्तों एक लैंग्वेज से दूसरे लैंग्वेज को ट्रांसफर करना, वही translation का वर्क है और उससे आपको अर्निंग होगी। अब यहाँ पे आपको कितने टाइप के काम मिल जाते हैं। फर्स्ट तो यहाँ पे translation का वर्क है जो सिंपल से आपको बता दिया, और ये पर वर्ड का आपको कितना मिलेगा, zero point zero zero eight eight dollar. अब एक वर्ड का इतना हुआ, यानी कि आपको एक वर्ड मतलब यहाँ पे पी लिख दिया, आपका एक वर्ड हो गया। अब प्रोफेशनल पे आपको कितना वर्ड्स है देख सकते हैं, क्वालिटी में आपको कितना वर्ड्स है ये सभी देख सकते हैं। तो इस तरह से आपको अर्निंग होती है। उसके बाद यहाँ पे स्टैंडर्ड जो फर्स्ट वाले हैं उसके लिए है। अगर जो प्रो वर्जन आपका है यहाँ पे थोड़ा सा आप पैसे कमा लेते हैं, उसके बाद पेड है आपके पास, तो आपको यहाँ पे पर वर्ड का देख सकते हैं कितना डॉलर मिल रहा है। उसके बाद यहाँ पे अगर जो आप एक्सपर्ट यहाँ पे ले लेते हैं, एक्सपर्ट का यहाँ पे प्रो वर्जन ले लेते हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एक वर्ड का यहाँ पे आपको यानी कि आपको यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा चार पांच वर्ड लिखना है और यहाँ पे एक डॉलर छह सात वर्ड लिखना है और एक डॉलर आपको मिल जाएगा। तो इस तरह का आपको काम करना है। अब फर्स्ट है आप यहाँ पे दोस्तों, पहले आपके पास पैसे नहीं है, आप लगाना नहीं चाहते हैं, आपको यहाँ पे जैसे मैं कितना भी बोलूँ या फिर कोई भी जितना कितना भी बोले आपको कि ये साइट ट्रस्टेड है, यहाँ पे काम कीजिए, यहाँ पे आप प्रो वर्जन इसका ले लीजिए या फिर आप यहाँ पे इसका एक्सपर्ट वर्जन का प्रो ले लीजिए, तो आप यहाँ पे पैसे लगाने में थोड़ा सा अचंभित होते हैं कि भाई पता नहीं साइट कैसा है कैसा नहीं है। तो ये आपके ऊपर में, पहले आप फ्री में काम कीजिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप पैसे लगाइए, आपके पास पैसे हो या फिर नहीं हो, आप फ्री में, मैं आपको बताने वाला हूँ सब कुछ कि फ्री में कैसे कर सकते हैं। तो आप पहले ये वाला कीजिए, आपको यहाँ पे थोड़ा सा कम मिल रहा है पैसा, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे बहुत कम मिला, लेकिन थोड़ा सा कम मिल रहा है पर वर्ड का, उससे ज़्यादा यहाँ पे मिल रहा है, उससे ज़्यादा इससे मिला। तो पहले आप फ्री वाला कीजिए, आपको जब यहाँ पे अर्निंग कर लें, विड्रॉ एक बार ले लें, थोड़ा सा आपको ट्रस्ट हो जाए, तो आप यहाँ पे इसका प्रो वर्जन भी ले सकते हैं। ठीक, आप यहाँ पे एक्सपर्ट का लेवल है देख सकते हैं, थोड़ा सा आप यहाँ पे स्टैंडर्ड लेवल में थोड़ा सा जाके थोड़ा सा सीख भी लेंगे, क्योंकि जब आप दोस्तों फर्स्ट कोई चीज ऑनलाइन पैसा कमाना बहुत ही आसान होता है, ऐसा नहीं कि बहुत कठिन है, लेकिन आपको पहले उसमें जो टाइम स्पेंड करना पड़ता है, जो आपको टाइम लगाना पड़ता है, आपको सीखना पड़ता है चीज़ों को, वो थोड़ा सा डिफिकल्ट पड़ता है। जैसे आप यहाँ पे आएंगे साइड पे, आप यहाँ पे आपको पूरा पहले समझना पड़ेगा कि कहाँ पे काम मिलेगा, कैसे काम करना है। आप आएंगे पहले दिन ही साइन अप करेंगे और पहले दिन ही यहाँ पे काम भी नहीं रखा कि आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे काम मिलना थोड़ा सा आसान है क्योंकि यहाँ पे ट्रैफिक बहुत कम है। दोस्तों मैं आप इसका ट्रैफिक दिखा देता हूँ, एक से डेढ़ ही लाख यहाँ पे ट्रैफिक ज़्यादा नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं इसका ट्रैफिक कितना है, पचास यहाँ पे इस मंथ का है, यहाँ पे एक सौ चौंसठ लाख था, ज़्यादा नहीं था इसका ट्रैफिक। इसलिए यहाँ पे इस साइड को मैं प्रेफर कर रहा हूँ क्योंकि जिस साइड पे ट्रैफिक ज़्यादा रहता है वहाँ पे काम करना मिलने आपके लिए थोड़ा सा यहाँ पे कम हो जाता है। यहाँ पे आपको काम कम मिलते हैं लेकिन ट्रैफिक भी यहाँ पे कमी है। उसके बाद कंटेंट राइटिंग, आप कंटेंट राइटिंग भी करके अर्निंग कर सकते हैं। बहुत सारे पेज आपको मिल जाएंगे, उन्हीं को राइट करके देना है, वो चीज़ कर सकते हैं। तो ये भी चीज़ था। तो यहाँ पे प्रूफ रीडिंग यहाँ पे भी है, ये सभी भी काम है। ये तो यहाँ पे translation work और कंटेंट राइटिंग, ये प्रूफ रीडिंग भी थोड़ा सा इसी टाइप का काम है। अब यहाँ पे अकाउंट कैसे क्रिएट करना है वो सबसे बड़ा जरूरी है। तो अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको करना क्या है, मैंने आपको प्राइस दिखा दिया जस्ट कि आपको कितना मिलेगा या फिर कितना नहीं मिलता आपको पर डॉलर। अब यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करने के लिए यहाँ पे क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करना है, क्लिक करेंगे तो आपको एक पेज ओपन हो जाएगा, एक फॉर्म ओपन होगा, उसको जस्ट फिल करना है। कैसे फिल करना है वो मैं आपको बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। आप एक बिगिनर्स हैं, मुझे पता है कि आप बिगिनर्स हैं, आपके पास कोई भी स्किल्स नहीं है, तो यहाँ पे सीखना जरूरी है। जब तक आप सीखेंगे नहीं, चीज़ों को ट्राई नहीं करेंगे, आप अर्निंग नहीं कर सकते। आप एडवर्टाइजमेंट देख के अर्निंग कर रहे हैं, सर्वे फिल करके अर्निंग कर रहे हैं, तो वहां से आपको कोई भी ज़्यादा रेवेन्यू नहीं है। आप एडवर्टाइजमेंट करके अर्निंग कीजिए चाहे जितना कीजिए, तो ये चीज़ आपको ध्यान रहे। उसके बाद यहाँ पे रजिस्टर एज ए रजिस्टर पे क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों लिखा प्लीज सेलेक्ट ए रोल, तो यहाँ पे एक है क्लाइंट का रोल, एक है ट्रांसलेटर और कॉपीराइटर का रोल। तो आपको ट्रांसलेटर का रोल के यहाँ पे क्लिक करना है, आपको क्लाइंट वाले पे नहीं करना। बहुत सारे लोग यहाँ पे क्या होते हैं, मिस्टेक कर देते हैं, क्लाइंट वाला सेलेक्ट कर लेते हैं और वहां पे उनको अर्निंग नहीं होती, क्योंकि क्लाइंट वाला जो यहाँ पे काम देने आते हैं उनके लिए है। तो आपको हमेशा ये भी ध्यान रहना चाहिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ईमेल एड्रेस डालना है, पासवर्ड डालना है, वही पासवर्ड कंफर्म कर देना है। यहाँ पे फर्स्ट नेम, यहाँ पे लास्ट नेम डालना। अब ये सभी चीज़ क्या है, इनका पॉलिसी का है तो इसको टिक कर देंगे, इनका टर्म एंड कंडीशन है तो इसको टिक कर देंगे, ऑफिशियल टैक्स है तो इसको टिक कर देंगे, I want to extend news and offers, तो ये चीज़ अगर जो टिक कर देंगे तो जो न्यूज़ और इनके ऑफर्स होंगे वो आपके जीमेल आईडी पर जाएंगे। अगर जो नहीं करेंगे तो आप यहाँ पे इसको अनटिक कर देंगे तो नहीं आएगा। तो ये चीज़ हमेशा टिक कीजिएगा जो यहाँ पे प्रॉपर आपको काम करना है। तो चलिए मैं फिल करके इसको आगे का प्रोसेस आपको समझा देता हूँ। अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, जैसे मैंने वहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे लिखा है please check your email address, we will send you the confirmation link.
आपको लिंक पे क्लिक करके यहाँ पे पहले आपको कंफर्म कर लेना। अब मैं चलता हूँ अपने जीमेल आईडी पर और लिंक को मैं कंफर्म कर लेता हूँ। अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कंफर्म your account का ऑप्शन है, यहाँ पे मुझे क्लिक करना है। ये मेरा जीमेल आईडी पर मेरा लिंक आया तो मैं कंफर्म your account पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैंने क्लिक किया यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग लेगा। लोडिंग होने के बाद यहाँ पे अकाउंट जो है मेरा जीमेल आईडी जो है वो कंफर्म हो जाएगा और मेरा अकाउंट जो है वो क्रिएट होकर पूरा हो जाएगा। तो यही प्रोसेस था, ज़्यादा यहाँ पे नहीं था। बहुत सारे लोग वहाँ पे क्या होता था मिस्टेक कर देते थे क्लाइंट और वे वहाँ पे ट्रांसलेटर के प्रोसेस में। तो अगर जो आप ट्रांस क्लाइंट पे क्लिक करके कर दिए तो यहाँ पे आपका जो है वो चीज़ कंफर्म नहीं होगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों I want to write the copy in the, यहाँ पे ये लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, यहाँ पे ये कंटिन्यू करना। तो यहाँ पे translation फॉर अदर, यहाँ पे प्रोफेशनल आपको करना है या फिर यहाँ पे language in the translation he copyright, तो ये आपके लिए है। तो प्रोफेशनल अगर जो आपको करना है तो ये चीज़ करना, अगर जो प्रोफेशनल नहीं करना तो ये चीज़ करना। तो आप यहाँ पे प्रोफेशनल फर्स्ट में मैंने आपको दिखाया था, तो ये चीज़ आपको कर देना कंटिन्यू। कोई यहाँ पे फर्स्ट वाला कर दीजिएगा, यहाँ पे कोई बहुत ज़रूरी नहीं है। तो ये करने के बाद देख सकते हैं दोस्तों इस तरह का आपका एक ऑप्शन खुल जाएगा। मैं पूरा स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ प्रोफाइल कैसे कंप्लीट करना, अदरवाइज अगर जो आप यहाँ पे मिस्टेक कर देंगे तो आपको थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगी। अब यहाँ पे आप मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल सेलेक्ट दीजिए। एज रेंज आप कौन सा है तो आप जो भी इसमें से जो रेंज है वो सेलेक्ट कर लीजिएगा। मेरा यही है तो मैं ये सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद introduction your the community writing text, यहाँ पे आपको कुछ एक्सरसाइज के लिए यहाँ पे कुछ टर्न है, अपने बारे में कुछ लिखना है, तो जो भी है आप अपने बारे में थोड़ा सा लिख दीजिएगा। What is the your area in the experience, आप किस एरिया में एक्सपर्ट हैं, तो आप जिस जिस एरिया में, इससे ज़्यादा दिक्कत यहाँ पे आपको ये होती है कि उसी हिसाब से आपको काम मिलता है। तो ये चीज़ आप जिसमें आपका इंटरेस्ट है ज़्यादा, जैसे आप फूड वर्किंग का काम करते हैं, जैसे आप यहाँ पे थोड़ा सा मुझे लगता है कि आप ऑनलाइन वर्क में यहाँ पे लेते हैं तो टेक्निकल चीज़ों में ज़्यादा आपका इंटरेस्ट होगा, तो यहाँ पे आप टेक्निकल चीज़ सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी है। ऐसा नहीं है कि आपको एक ही सेलेक्ट कर सकते हैं, आप एक दो तीन चार जितना मन कहे उतना सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे I T software है, अब इसमें भी बहुत सारे हैं, आप सबको सेलेक्ट कर सकते हैं या किसी को छोड़ भी सकते हैं जिसको नहीं सेलेक्ट करना आपको, तो ये आपके ऊपर है। तो ये इस चीज़ को आप समझ लीजिएगा कि आप कौन कौन सा यहाँ पे सब कैटेगरी है, इस सब कैटेगरी में भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे और इंटरेस्ट यहाँ पे पूछ रहा है, तो इसमें भी आपको फोर कैटेगरी यहाँ पे सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आप चाहे यहाँ पे आप कोई भी कैटेगरी सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पे भी फोर कैटेगरी आपको सेलेक्ट करना। जैसे आप स्पोर्ट में हैं तो स्पोर्ट सेलेक्ट लेंगे, इसमें भी सभी चीज़ सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो भी है तीन चार सेलेक्ट कर सकते हैं, तो मैंने फोर यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद your other skills, आप ऐसा नहीं है कि आप स्किल्स नहीं है आपके तो सेलेक्ट नहीं का, आप जितना सेलेक्ट यहाँ पे करेंगे उसी हिसाब से आपको काम मिलेगा translation का। उसके बाद आपको अलग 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 से एक स्किल मांग रहा है, तो अगर जो आपके पास है तो उसको कोई सेलेक्ट कर लीजिए, अदर कोई है तो यहाँ पे अदर पे क्लिक करके यहाँ पे जस्ट लिख दीजिए कि मेरे पास यही स्किल्स है। अगर जो सॉफ्टवेयर सब टाइटलिंग सभी इसमें से कोई है तो वो सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मुझे सब टाइटलिंग का तो मैं ये लिख दिया।
उसके बाद यहाँ पे your writing style, आप यहाँ पे जनरल है, फाइनेंशियल मार्केटिंग है, टेक्निकल है तो आप टेक्निकल सेलेक्ट कर लीजिएगा, जनरल है तो जनरल सेलेक्ट कर लीजिएगा, जो जो है। उसके बाद यहाँ पे your graphic software, अब ये ग्राफिक सॉफ्टवेयर क्या होता है कि जस्ट दोस्तों आप यहाँ पे कोई भी एक ऑप्शन सेलेक्ट, एडोब फोटोशॉप यहाँ पे यूज करते हैं या फिर ये चीज़ सेलेक्ट करते हैं, कोई एक्सपी फाइल्स यूज करते हैं, तो जो भी है तो एडोब इंसुलेटर सेलेक्ट करते हूँ मैं, और एडोब फोटोशॉप ज़्यादातर लोग यहाँ पे यूज करते हैं। ये चीज़ शायद फ़ोन में ओपन हो जाए, थोड़ा बहुत काम करता है, ऐसा नहीं कि केवल कंप्यूटर में ही काम करेगा, फ़ोन में भी थोड़ा बहुत ये काम करेगा। अब यहाँ पे दोस्तों I am the interest in the working the non profit organisation, इस सभी खाने को आपको टिक करना है। जस्ट यहाँ पे I am interest working the sensitive content eighty plus, आप एट्टी प्लस का कंटेंट का है, इससे भी इंटरेस्ट है, आप इंटरेस्ट भी इंटरेस्ट है, सभी सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन आपका फिल यहाँ पे पूरा करना है, तो ये चीज़ आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा चाहे, उसके बाद उसको पूरा कर लीजिएगा जो भी है लिख के, उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे। तो चलिए मैं इसको पूरा सेलेक्ट करके इसमें कुछ लिख देता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक किया दोस्तों तो हमारा इस प्रकार का दूसरा ऑप्शन खुल जाएगा। देख सकते हैं ये मेरा अदर, ये जो अदर से डिटेल्स था वो मेरा हो गया, जो मुझे स्किल्स थी उसके बारे में रिक्वायरमेंट जो थी वो मेरा कंप्लीट हो गया। अब मेरा प्रोफाइल डिटेल्स आ गया, यहाँ पे मेरा name, first name, last name दिखाई दे रहा है। यहाँ पे प्रोफेशन आपका दिखाई दे रहा है कि आपका कौन सा प्रोफेशन है। प्रोफेशन और फील्ड स्टडी के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको यहाँ पे फील्ड ऑफ स्टडी, आप किस फील्ड में स्टडी किए हैं, तो जो चीज़ आप यहाँ पे किए हैं वो चीज़ कर सकते हैं। आप जैसे यहाँ पे फ्रीलांसर है तो मैं यहाँ पे फ्रीलांसर लिख देता हूँ, आप भी फ्रीलांसर लिख सकते हैं, आप जो है वो लिख देंगे या फिर स्टूडेंट भी ले सकते हैं। कोई भी चीज़ यहाँ पे यहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं, आपका प्रूफ नहीं मांग रहा, आपको जस्ट उसी के हिसाब से काम मिलेगा, तो आप यहाँ पे अपने हिसाब से लिख दीजिएगा। वहाँ पे आप देख सकते हैं ये चीज़ था, आपको लोकेशन सेलेक्ट करने के लिए कह रहा है, तो आप कौन कौन सा यहाँ पे इंडिया तमिल कर सकते हैं, हिंदी, आपको कौन कौन से लोकेशन के हिसाब से आपका कौन कौन सा लैंग्वेज है वो सेलेक्ट करने के लिए कह रहा है। तो जस्ट आपका हिंदी है तो आप हिंदी यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं हिंदी, इंडिया हिंदी है तो इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर डाल लीजिएगा, कंट्री कोड के साथ डालिएगा, जैसे प्लस इक्यानवे इंडिया का, तो वो चीज़ डाल के ही करिएगा यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे Skype Skype join to option का है, तो स्काइप का अगर जो अकाउंट है तो आप वो डाल दीजिएगा, अदरवाइज इसको छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों कंपनी नेम, वेबसाइट, ये सभी चीज़, एड्रेस अपना डाल दीजिएगा, जो आपकी आपका एड्रेस है तो मैं अपना एड्रेस डाल देता हूँ जस्ट इस तरह। उसके बाद फिनिश पे क्लिक कर देना है। फिनिश पे जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों आपका अकाउंट बनके फिनिश हो जाएगा। आपको ये चीज़ डाल देंगे तो उसके हिसाब से आपको ज़्यादा काम मिलेगा, ऐसा नहीं है अगर जो ये चीज़ डाल देते हैं तो। अगर जो नहीं डालेंगे दोस्तों तो आपको यहाँ पे थोड़ा काम कम मिलेगा, रिक्वायरमेंट कम रहेगी, क्योंकि जितना हिसाब से आपको प्रोफाइल कंप्लीट रहेगा उतने हिसाब से आपको यहाँ पे अर्निंग यहाँ पे होती रहेगी। तो ये चीज़ दिखाई दे रहा है। तो to start working apply as a copy writing translation proofreader यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं जब आप काम यहाँ पे काम करेंगे, टास्क करेंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अब फाइंड टास्क पे आपको क्लिक करना है, फाइंड ए न्यू टास्क पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको कुछ टास्क मिलेगा। अब यहाँ पे अभी आपके लिए कोई भी टास्क अवेलेबल नहीं है तो यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा। अदरवाइज जब यहाँ पे टास्क आ जाएगा, अब आज ही मैंने अकाउंट क्रिएट किया तो यहाँ पे आज ही मुझे टास्क तो मिलेगा नहीं। जब धीरे धीरे यहाँ पे टास्क काम होता रहेगा, टास्क मिलते रहेंगे, धीरे धीरे जब आप यहाँ पे पुराने होते चले जाएंगे तभी आपको टास्क मिलेगा। अभी यहाँ पे फिलहाल तुरंत में मेरे पास तो कोई टास्क यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, यहाँ पे देख सकते हैं। और भी सभी ऑप्शन आप देख सकते हैं। ये चीज़ डैशबोर्ड आपका यहाँ पे दिखाई देगा, जस्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे डैशबोर्ड पे और डैशबोर्ड यहाँ पे दिखाई देगा। अब फाइंड टास्क पे आपको क्लिक करेंगे, ये हमेशा चेक करते रहिएगा, जब भाई आपको टास्क मिले यहाँ पे आपका पे आउट पूरा दिखाई देगा। अभी आपको यहाँ पे फाइंड टास्क, my task आपका दिखाई देगा जो आपने टास्क किया है। उसके बाद ट्रांसलेटर, कॉपी राइटिंग, इससे भी प्रोफेशन आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे my client, आप कोई क्लाइंट आपका कॉपी राइटिंग का क्लाइंट भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। एक क्लाइंट अगर जो आपने पकड़ लिया तो दोस्तों उससे बहुत ज़्यादा अर्निंग होगी, क्योंकि क्लाइंट जो होता है वो डेली बेसिस पे आपसे काम करवाता रहेगा। अब यहाँ पे my wallet का ऑप्शन है, इस पर मैं आपको क्लिक करके वॉलेट सेटअप भी करा देता हूँ कि कैसे आप विड्रॉ लेंगे। तो यहाँ पे विड्रॉ my earning का ऑप्शन इस पे दिखाई दे रहा है, इस पे क्लिक करना है विड्रॉ my earning पे। यहाँ से आपको अपना अकाउंट जो है वो सेलेक्ट कर लेना है। बिलिंग इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे आपको कंट्री, यहाँ पे सभी चीज़ जो वहाँ पे आपने डाला था वो चीज़ यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे टाइप ऑफ प्रोफेशनल आईडी, यहाँ पे आईडी नंबर आपको डालना, पासवर्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, यहाँ पे आईडी नंबर आप यहाँ पे अपना Aadhaar card, PAN card भी the best है दोस्तों, पैन कार्ड यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रहे कि पैन कार्ड होना जरूरी है अगर जो आप यहाँ पे काम कर रहे हैं। पेपाल या पेयोनियर से आप विड्रॉ ले सकते हैं, तो पेयोनियर बेस्ट है, पेपाल भी बेस्ट है, ऐसा नहीं कि पेपाल नहीं है। पेपाल में भी अपना जीमेल आईडी, पासवर्ड, यहाँ पे जीमेल आईडी ऑलरेडी यहाँ पे स्टार्ट कर रहा है। पेयोनियर को आपको कनेक्ट कर देना है यहाँ पे, और यहाँ से आपका जैसे ही कुछ विड्रॉ यहाँ पे पैसे हो जाएंगे, जैसे देख सकते हैं withdraw money from the your wallet to the must earn the list, यहाँ पे पचपन डॉलर, जैसे ही पचपन डॉलर होगा आप यहाँ से विड्रॉ ले सकते हैं। और यहाँ पे translation अगर जो एक पैराग्राफ आपको मिल गया अच्छे से, यहाँ पे एक कॉपी राइटिंग मिल गया तो आपको पचपन डॉलर बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे और यहाँ से विड्रॉ आप कर सकते हैं। तो I hope कि आपको पूरा चीज़ समझ में आ गया। अगर जो वीडियो पसंद आए दोस्तों तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर जो आपको कोई चीज़ पूछना हो तो मुझे कमेंट्स कीजिएगा। ऐसा नहीं है कि आप कमेंट्स नहीं करिए, मुझे कुछ मुझे आप मैं मेरे से छूट गया हो, आपको समझ में नहीं आया तो वो कमेंट्स करके जरूर पूछेगा कि विड्रॉ में और कोई से प्रोसेस आए या फिर अदरवाइज कोई भी प्रॉब्लम है तो वो मुझे कमेंट्स करके जरूर पूछे। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।